So welcome back to my YouTube channel. तो आज की वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे द concept of evaporation. तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक्स और सब्सक्राइब करें। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे what is evaporation, क्या होता है evaporation. तो अगर बात करें evaporation की डेफिनेशन की, तो evaporation क्या है? It is the process of conversion of liquid into gas at any temperature below the boiling point. यानी एक प्रोसेस, एक प्रक्रिया है किसका? लिक्विड का गैस में चेंज होने का, जो कि किसी भी temperature पे हो सकता है, लेकिन वो temperature क्या होना चाहिए? बॉइलिंग पॉइंट से, जिस temperature पे कोई सब्सटेंस बॉयल होता है उससे कम होना चाहिए। तो evaporation क्या है? It is the process of conversion of liquid into gas at any temperature below the boiling point. यानी वो प्रोसेस जिसमें लिक्विड किसमें चेंज होता है? गैस में, उस प्रोसेस को कहेंगे evaporation. तो आगे देखते हैं हम लोग क्या होता है। फैक्टर अफेक्टिंग evaporation, यानी क्या क्या कारण है जो evaporation को क्या करता है, अफेक्ट करता है, यानी evaporation चेंज होता है। पहला हम लोग देखेंगे temperature, यानी temperature के कारण जो है evaporation को क्या अफेक्ट होता है। तो बात करें अगर temperature की, तो temperature बढ़ाने पे यानी इंक्रीज करने पे evaporation क्या होगा? इंक्रीज होगा, एंड वाइस वर्सा। मतलब अगर temperature बढ़ाएंगे तो evaporation बढ़ेगा, यानी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का रिलेशन है। यानी evaporation डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है temperature का, यानी temperature इंक्रीज होगा तो evaporation में क्या होगा? इंक्रीज होगा, और अगर temperature डिक्रीज होगा तो evaporation भी डिक्रीज होगा। और ये कैसे होगा, क्या होगा, इस पर हम लोग बात करेंगे। फिलहाल हम लोग आगे बढ़ते हैं। सरफेस एरिया, यानी evaporation और किन चीज़ों पे डिपेंड करता है? सरफेस एरिया पे। सरफेस एरिया पे कैसे डिपेंड करता है? अगर बात करें सरफेस एरिया अगर इंक्रीज करेंगे, सरफेस एरिया बढ़ाएंगे तो evaporation भी क्या होगा? इंक्रीज होगा, बढ़ेगा, और वाइस वर्सा, मतलब उसका अपोजिट भी ट्रू होगा। मतलब कहने का कि evaporation सरफेस एरिया के भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, जैसा temperature के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, सरफेस एरिया के भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। मतलब एरिया अगर बढ़ेगा तो evaporation का रेट स्पीड बढ़ेगा, और अगर एरिया घटेगा तो evaporation का स्पीड घटेगा। तीसरी बात हम लोग करते हैं wind स्पीड, यानी हवा का बहाव, हवा कितनी तेज़ी से बह रहा है उस जगह पे। तो किसी जगह पे अगर हवा का स्पीड ज़्यादा हो तो उस जगह पे evaporation का रेट भी ज़्यादा होगा, मतलब इस wind स्पीड बढ़ने पे evaporation भी क्या होगा? बढ़ेगा, एंड वाइस वर्सा। मतलब evaporation और wind स्पीड क्या होता है? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। Wind स्पीड बढ़ेगा तो evaporation बढ़ेगा, और अगर wind स्पीड घटेगा तो evaporation घटेगा। चौथा बात करते हैं हम लोग humidity. Humidity के बारे में बात करेंगे। Humidity क्या होता है देखेंगे हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में। तो what is humidity पे कैसे इफेक्ट करेगा, यानी humidity क्या असर डालेगा evaporation पे। तो humidity अगर इंक्रीज होगा तो evaporation क्या होगा? डिक्रीज होगा। मतलब ये इन्वर्स रिलेशन है, यानी evaporation अगर बढ़ेगा तो humidity घटेगा, humidity बढ़ेगा तो evaporation घटेगा, एक दूसरे का अपोजिट है। यानी जिस जगह पे humidity ज़्यादा होगा उस जगह पे evaporation कम होगा। Humidity क्या है? It is the amount of water vapour present in atmosphere. हवा में जो है वाटर वेपर कितना प्रेजेंट है उसी को कहते हैं humidity.
ठीक है, तो humidity बढ़ने से evaporation क्या होगा, घटेगा, और घटने से evaporation बढ़ेगा। नेक्स्ट बात करते हैं प्रेशर के बारे में। प्रेशर का भी रोल होता है evaporation में। तो प्रेशर अगर बढ़ेगा तो evaporation याद रखना घटेगा, प्रेशर बढ़ने से evaporation क्या होगा, घटेगा। यानी इसमें भी क्या है, इनवर्स रिलेशन, evaporation और प्रेशर क्या है एक दूसरे का अपोजिट, यानी प्रेशर जहाँ बढ़ा तो evaporation क्या होगा, घटेगा, और प्रेशर जहाँ घटा evaporation क्या होगा, बढ़ गया, एक दूसरे का अपोजिट है। तो ये देख सकते हैं तीन फिनोमेना जो है, ये तीन जो है evaporation को कैसे अफेक्ट कर रहा है, डायरेक्टली अफेक्ट कर रहा है। मतलब temperature बढ़ेगा तो evaporation बढ़ेगा, एरिया बढ़ेगा तो evaporation बढ़ेगा, और wind स्पीड बढ़ेगा तो evaporation बढ़ेगा। लेकिन ये दोनों जो है humidity और प्रेशर अपोजिट है evaporation, यानी humidity बढ़ेगा तो evaporation घटेगा और प्रेशर बढ़ेगा तो evaporation घटेगा। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे इन कारणों को देखेंगे कि क्यों ऐसा है। तो यहाँ देख सकते हैं बउआ का कपड़ा जो है सूख रहा है। बउआ का कपड़ा अगर सूख रहा है तो नॉर्मली देखते होंगे, अगर आपने कभी कप-, कपड़े को पसा-, पसारा होगा या मम्मी वगैरह पसारते होंगे तो आपने क्या देखा होगा कि कपड़े को एकदम फैला के पसारा जाता है। इससे क्या होता है, कपड़े को फैला के पसारने से जल्दी सूखता है। जल्दी सूखता है मतलब क्या हो रहा है, evaporation जल्दी होगा, क्योंकि कपड़ा जो भीगा होता है उसमें क्या होता है, पानी, और पानी जितना जल्दी सूखेगा मतलब कहाँ जाएगा वो, इवापोरेट होके जाएगा। इवापोरेट होना मतलब evaporation होना। तो जितना जल्दी कपड़ा सूखेगा उतना तेजी से क्या होगा, evaporation होगा। तो बताइए आप किस कपड़े में evaporation होता है, मोड़ चमोड़ के रखे हुए भीगे कपड़े में या फैलाए हुए कपड़े में, इस तरह के कपड़े में। तो इस तरह के कपड़े में यानी जो एरिया बढ़ जाता है उसका, तो evaporation स्पीड से होता है, यानी एरिया और इस evaporation डायरेक्टली रिलेशन है, ठीक है। और आगे देखेंगे, ये तो फिनोमेना आप लोगों ने देखा ही होगा, सुबह सुबह चाय की चुस्की लेते हुए। तो यहाँ पे क्या लिखा है, rate of evaporation is higher when surface area exposed is greater, so cooling of tea is faster in saucer. तो इस तरह का क्वेश्चन आपको NCERT में मिलेगा कि एक सॉसर या कप में जो हम लोग पीते हैं, सिपिंग करते हैं, है ना, सुड़सुड़ा के जो चाय को पीते हैं या दूध को, तो किसमें जो है आराम से पी पाते हैं। तो जनरली सॉसर में आराम से पी पाते हैं और कप में जो है हम लोगों को प्रॉब्लम होता है थोड़ा पीने में, देर से पी पाते हैं। तो इसका कारण भी यह है evaporation, यानी कि सरफेस एरिया बढ़ गया, यहाँ पे देख सकते हैं। तो सरफेस एरिया अगर बढ़ेगा तो evaporation तेजी से होगा, evaporation तेजी से होगा तो तेजी से क्या होगा, कूलिंग प्रोड्यूस करेगा, क्योंकि evaporation क्या करता है, कूलिंग इफेक्ट प्रोड्यूस करता है। इसको हम लोग आगे देखेंगे। और यहाँ पे देखेंगे तो इसका एरिया क्या है, कप का कम है, जिस वजह से evaporation का स्पीड कम होगा due to decrease in surface area. तो evaporation धीरे होगा तो फिर कूलिंग भी धीरे करेगा, तो चाय जो है देर से ठंडा होगा। आगे हम लोग देखेंगे तो यहाँ पे देखेंगे wind स्पीड का क्या रोल है। पिछले हम लोगों ने स्लाइड में देखा था कि wind स्पीड अगर बढ़ेगा तो evaporation क्या होगा, बढ़ेगा। तो यहाँ पे अगर देखेंगे ये हवा क्या आ रहा है, बहेला एकदम तेजी से बह रहा है ना, और यहाँ हवा धीरे धीरे चल रहा है। तो यहाँ हवा तेज चल रहा है तो रेट ऑफ evaporation क्या है यहाँ पे ग्रेटर है, यानी wind स्पीड अगर तेज होगा तो evaporation भी क्या होगा, ग्रेटर होगा। इसका कारण क्या है, इसका कारण यह है कि जब हवा का स्पीड ज़्यादा होता है तो उसके आसपास जो वाटर वेपर होता है उसको हवा क्या करता है, अपने साथ ले जाता है। तो हवा से जो वाटर वेपर घट गया, वाटर वेपर घटा मतलब humidity घट गया, और humidity घटने से भी क्या बताया था, evaporation क्या होगा, बढ़ेगा। तो इसीलिए जो है evaporation बढ़ता है हवा के बहाव की वजह से। और हवा तेज़ होगा तो काइनेटिक एनर्जी जो है पार्टिकल का थोड़ा बहुत बढ़ेगा, वाटर का काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगा तो पार्टिकल इवेपोरेट भी तेज़ी से होगा। तो ये कारण है wind स्पीड का, हवा का स्पीड का बढ़ना तो evaporation भी क्या होगा, बढ़ेगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग temperature का क्या रोल है। तो temperature जब बढ़ेगा तो evaporation भी क्या था, बढ़ेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं रेट ऑफ evaporation है T one greater than rate of evaporation है T two. T one temperature ज़्यादा है टी टू से तो evaporation भी क्या हो रहा है, तेज़ी। यहाँ देख सकते हैं वाटर के जो पार्टिकल है तेज़ी से निकल रहा है ना, काफ़ी ज़्यादा पार्टिकल निकल रहे हैं, यानी ज़्यादा इवापोरेट हो रहे हैं। यहाँ पे क्या करेंगे तो चा, चार ठो पार्टिकल निकल रहे हैं, यानी temperature कम है तो evaporation भी क्या हो रहा है, स्लो हो रहा है। क्यों ऐसा हो रहा है, क्योंकि temperature बढ़ने से क्या होता है, काइनेटिक एनर्जी बढ़ता है। काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगा तो पार्टिकल क्या होगा, तेज़ी से मूव करेगा, तेज़ी से मूव करेगा तो क्या करेगा, इवापोरेट जल्दी होगा। तो इसीलिए temperature बढ़ने पे पार्टिकल काइनेटिक एनर्जी बढ़ता है और काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगा तो पार्टिकल तेज़ी से फास्टली मूव करेगा और इवापोरेट होगा। तो इसलिए temperature बढ़ने पे रेट ऑफ evaporation इंक्रीज होता है। आगे हम लोग देखेंगे humidity के बारे में, जैसे कि बताया था what is humidity, amount of water vapour in the atmosphere. हवा में जो है वाटर वेपर कितना है, यानी गैसियस फॉर्म ऑफ वाटर, तो उसी को कहते हैं humidity, ठीक है। और आगे हम लोग देखेंगे तो अभी हम लोगों ने बताया था कि humidity बढ़ेगा तो क्या होगा, evaporation का रेट घटे घटेगा। इसको हम लोग इस वीडियो से समझ सकते हैं। देख सकते हैं आंगनबाड़ी वाला क्लास चल रहा है, खचाखच एकदम भीड़ भरा भरा हुआ बच्चा लोगन का, है ना। तो बच्चा लोगों का जो है भीड़ देख सकते हैं। अगर मान लीजिए अगर और बच्चे, कुछ बच्चे लेट से आते हैं इसके अंदर बैठने के लिए, तो क्या यहाँ पे इनको जगह मिलेगा? बिल्कुल नहीं मिलेगा, है ना। यहाँ नहीं बोलना कि बहुत जगह है, यहाँ कुछ जगह नहीं है, क्योंकि बच्चा का देख सकते हैं खचाखच भीड़ बढ़ा हुआ। तो इस वजह से क्या होगा, जब इतना भीड़ की वजह से अगर क्लासरूम में और बच्चे इंटर करना चाहेंगे तो बच्चे क्या होगा, बहुत दिक्कत होगा, इंटर नहीं कर पाएंगे। तो सेम उसी तरह जब humidity ज़्यादा होता है तो humidity मतलब वाटर वेपर का अमाउंट हवा में ज़्यादा, तो अब बताइए वाटर वेपर का अमाउंट ज़्यादा मतलब कि जैसे कि बच्चा लोग ज़्यादा, तो अंदर से मतलब बाहर से जब अंदर आना कोई चाहेगा क्लास में बच्चे बैठने के लिए तो वो नहीं आ पाएंगे क्योंकि भीड़ भाड़ ज़्यादा। सेम उसी तरह जब लिक्विड इवापोरेट करता है, इवापोरेट करके कहाँ जाता है, हवा में जाता है, और हवा में भीड़ भाड़ ज़्यादा है, भीड़ भाड़, और भीड़ भाड़ ज़्यादा होगा तो क्या होगा, अंदर नहीं आ पाएगा। अंदर नहीं आ पाने का मतलब इवापोरेट होके हवा में नहीं जा पाएगा, क्योंकि पहले से बहुत सारा जो है वाटर वेपर जगह लिया हुआ है। तो जिस वजह से evaporation का रेट घट जाता है due to increase in humidity. I hope आपको समझ में आया होगा। आगे हम लोग देखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट और पॉइंट, तो आपको ये सब समझ में आया होगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑफ evaporation देखेंगे तो क्या है, पहला है एक सरफेस फिनोमेना, ये सिर्फ सरफेस पे होता है, बॉइलिंग में क्या पूरे लिक्विड में यानी पूरे बल्क में होता है by the process of convection, लेकिन ये evaporation का एक सरफेस फिनोमेना यानी सरफेस पे ही होता है। और आगे बात करेंगे तो evaporation क्या करता है, कूलिंग इफेक्ट प्रोड्यूस करता है। यानी यहाँ पे evaporation होगा, जिस जगह पे evaporation होगा वहाँ पे ठंडा, उस जगह को, उस इलाके को क्या कर देगा, एकदम ठंडा कर देगा। ऐसा कारण हम लोग देखेंगे। तो पहले ये देख सकते हैं evaporation क्या सिर्फ सरफेस पे होता है, it is a surface phenomena. ऐसा क्यों? क्योंकि सरफेस के क्या होता है, पार्टिकल के काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा होता है, काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा होगा तो तेज़ी से इवापोरेट करेगा, इसीलिए जो है सरफेस फिनोमेना evaporation को कहा जाता है, क्योंकि सरफेस के पार्टिकल के पास ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी होता है in comparison to the bulk particle, ठीक है। और आगे हम लोग देखेंगे तो evaporation जो अभी बताया कूलिंग इफेक्ट प्रोड्यूस करता है, ऐसा क्यों, तो इसको पढ़ेंगे। Evaporation occur when the particles of the liquid absorb heat from the surrounding, यानी जो evaporation कब होता है, जब पार्टिकल्स, लिक्विड के पार्टिकल कि किसमें चेंज होंगे, गैस में चेंज होंगे। गैस में चेंज कैसे होंगे, लिक्विड से गैस में चेंज होने के लिए हमको चाहिए एनर्जी, that is heat चाहिए। तो वो कहाँ से मिलेगा, कहीं से सराउंडिंग से लेगा, किसी से भी लेगा। तो ये एनर्जी लेके जो है पार्टिकल क्या हो जाते हैं, गैस में चेंज हो जाता है, इवापोरेट हो जाता है। और ये this absorption of heat increase the energy of the particle. और जब हीट एब्जॉर्ब करेंगे लिक्विड तो उनका एनर्जी बढ़ेगा, एनर्जी बढ़ेगा तो पार्टिकल स्केप कर जाएंगे लिक्विड के सरफेस से और कहाँ चले जाएंगे, गैसियस फॉर्म में। Since the particle of liquid absorb heat from the surrounding, the amount of heat present in the surrounding decrease, which cause cooling in the surrounding. कहने का मतलब ये जिस जगह पे evaporation होगा तो वो जो लिक्विड है वो इवापोरेट होगा, तो वो हीट कहाँ से लेगा, सराउंडिंग से लेगा, उस जगह से लेगा, और वो हीट लेके इवापोरेट हो जाएगा, गैसियस फॉर्म में चेंज हो जाएगा। लेकिन जब वो हीट लेगा उस जगह से, तो वो जगह जो हीट का क्या करेगा, लॉस करेगा। लॉस ऑफ हीट से क्या होता है, कूलिंग प्रोड्यूस होता है, इसीलिए उस जगह पे क्या लगेगा, ठंडा लगेगा। इसका हम लोग डेली लाइफ में एग्जांपल देखेंगे और NCERT के कुछ क्वेश्चन भी है जो इससे रिलेटेड है। तो जैसे कि NCERT में क्वेश्चन है कि मटका जो होता है, मटके में हम लोग जो है पानी रखते हैं तो ठंडा क्यों रहता है। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे मटका जो होता है उसमें छोटे छोटे छेद होते हैं, जैसे कि यहाँ पे आपको दिख रहा है ना। तो ये जो छेद होता है इससे क्या होता है, वाटर थोड़ा सा बाहर आ जाता है, एक्सपोज हो जाता है एटमोसफेयर में, और जब वाटर बाहर आएगा तो वो क्या होगा, बाहर से सराउंडिंग से temperature लेगा, हाँ सराउंडिंग से temperature लेगा, और जो सरफेस वगैरह है, है ना, ये जो देख सकते हैं मटके का जो सरफेस है उससे भी क्या लेगा, हीट वगैरह लेगा, और अंदर के पानी से भी हीट वगैरह लेगा, और इवापोरेट होकर कहाँ चला जाएगा, एटमॉस्फेयर में चला जाएगा। तो ये जो मटका देख रहे हैं इसमें पानी रखने का ये फ़ायदा है कि ये जो छेद होते हैं छोटे छोटे होल्स, उसके वजह से जो अंदर से जो छोटे थोड़े बहुत जो वाटर है उसके पार्टिकल इसको बाहर आ जाते हैं सरफेस पे, और सरफेस पे आने से वो हीट लेके जो है मटके से और अंदर से वाटर से लेके वो स्केप कर जाते हैं। जब हीट लेंगे मटके से या पानी से अंदर के तो क्या होगा, हीट का लॉस करेगा मटका, और अंदर का वाटर जो मटके के अंदर प्रेजेंट है तो हीट के लॉस करने से वो क्या होगा, कूलिंग प्रोड्यूस होगा। इस वजह से जो मटके में पानी रखने से क्या होता है, कूल होता है ड्यू टू evaporation. और evaporation में हीट का क्या होता है, कौन सा हीट इन्वॉल्व होता है, लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन। याद रखना जब भी evaporation होता है, during evaporation the latent heat of vaporization is always involve. तो ये कारण था मटके में पानी रखने से ठंडा क्यों होता है। आगे हम लोग देखेंगे और जैसे कि नॉर्मल हम लोग देख सकते हैं कि एसीटोन या अल्कोहल या फिर किसी तरह का सैनिटाइज़र या परफ्यूम वगैरह जब हाथ में हम लोग छिड़कते हैं या स्प्रिंकल करते हैं तो हमें ठंडा यानी कूल फील होता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि सेम कारण है, evaporation प्रोड्यूसेस कूलिंग इफेक्ट। क्यों? क्योंकि जैसे ये सब स्प्रिंकल करेंगे तो कुछ देर बाद ये देखेंगे क्या होगा, इवापोरेट होकर उड़ जाता है, है ना, गैसियस फॉर्म में चेंज होता है। जब ये गैसियस फॉर्म में चेंज होगा तो इसको कुछ हीट चाहिए, which is latent heat of vaporization. वो कहाँ से लेगा, आपके इस हाथ से लेगा, और ये हाथ जो आपका हीट लॉस करेगा, इस वजह से आपको ठंडा फील होगा। और आगे देखेंगे, ये भी क्वेश्चन आपको NCERT में दिया हुआ है। तीसरा ही देख सकते हैं डिजर्ट कूलर, है ना, डिजर्ट कूलर का यहाँ पे प्रचार नहीं हो रहा, आपको समझना है साइंस। तो डिजर्ट कूलर जो बोला जाता है NCERT में क्वेश्चन है कि why desert cooler cool faster in hot and dry days, यानी गर्मी के दिनों में और जब सूखा होता है मतलब humidity कम होता है तो डिजर्ट कूलर अच्छे से काम करता है। तो याद रखना डिजर्ट कूलर का जो वर्किंग प्रिंसिपल है which is the principle of evaporation, यानी evaporation के प्रोसेस पे काम करता है। तो evaporation के प्रोसेस पे काम करता है तो अब बताइए evaporation जब तेजी से होगा तो डिजर्ट कूलर भी अच्छे से काम करेगा और ठंडा ठंडा चिल चिल हवा देगा, है ना। तो ये जब देखेंगे तो अभी बोला क्या है क्वेश्चन NCERT में कि गर्मी के दिनों में, गर्मी के दिनों मतलब temperature क्या होगा, वेरी हाई, और दूसरा क्या है, ड्राई डेज, ड्राई डेज में क्या होता है, humidity कम, मतलब temperature ज़्यादा गर्मी का दिन, और humidity कम यानी ड्राई डेज, यानी temperature बढ़ेगा और humidity घटेगा। तो बताइए दोनों का दोनों तो क्या कर रहा है, evaporation को सपोर्ट कर रहा है, evaporation क्या होगा, बढ़ेगा। और अभी बताया desert cooler working on the principle of evaporation, तो जिस वजह से evaporation अच्छे से होगा तो ये भी अच्छे से एकदम कूल कूल ठंडा ठंडा हवा देगा। तो I hope आपको ये सब कंसेप्ट समझ में आया होगा, और ये कुछ क्वेश्चन जो कि NCERT में दिए हुए हैं। तो आज के लिए इतना ही, फिर।